दोस्तों, आप सभी का onlytopstudy चैनल पर स्वागत है। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 7 जनवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को दोस्तों कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से एक क्वेश्चन पूछूंगा, जो कि इस वीडियो का रिवीजन क्वेश्चन रहेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दोस्तों बताइएगा। क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहाँ संविधान उद्यान का उद्घाटन किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर कमेंट बॉक्स में फटाफट बता दीजिए। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में जेसन मू को किस बैंक ने सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? दोस्तों पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? Option C, bank of Singapore, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दीदी रे सुरक्षा कवच अभियान शुरू किया है? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, पश्चिम बंगाल में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 आता है, हाल ही में राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा भारत स्काउट्स एंड गाइड्स के 18वें राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन किया है? दोस्तों तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, पाली में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर 4 आता है, हाल ही में 46वें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश कौन सा बना है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही, स्पेन, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 आता है, हाल ही में मेगा ग्रीन प्रोजेक्ट का समर्थन करने के लिए कौन सा राज्य ग्रीन क्लाइमेट फंड स्थापित करेगा? तो पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तमिलनाडु, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो दोस्तों हमारी PDF है, ये मात्र 150 रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इस PDF में आपको क्या-क्या मिलता है? इस PDF में आपको दोस्तों complete history, geography, polity, economics के 2500 क्वेश्चन, जो कि, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का दोस्तों कलेक्शन है। वैसे Science के दोस्तों Physics, Chemistry, Biology के 2000 क्वेश्चन, करंट अफेयर 2022 के 1000 क्वेश्चन और Computer के 500 क्वेश्चन। यानी कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं दोस्तों, ये उसी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी PDF। और इसके साथ में 1000 Static GK की PDF आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। इस PDF को आप कैसे परचेज करेंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर हमारी वेबसाइट या फिर व्हाट्सअप नंबर से परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, हाल ही में किस देश ने एशियाई डाक संघ का नेतृत्व संभाला है?
तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही, भारत ने, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों सातवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य में वॉल ऑफ पीस म्यूरल बनी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। तो सातवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा केरल, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट आता है, हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में छत्तीसवीं सामरिक वार्ता आयोजित की है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही है फ्रांस, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आता है दोस्तों, हाल ही में वाल्टर कनिंघम का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये दोस्तों अंतरिक्ष यात्री थे, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन आता है, हाल ही में कहाँ इमोइनु इरप्ता महोत्सव मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, ये महोत्सव दोस्तों मणिपुर में मनाया गया है, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सेशन अच्छा लग रहा है दोस्तों तो वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिए, और अगर आप इस वीडियो को रेगुलर देखते हैं और आपके भाई बहन या जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक इस वीडियो को नहीं पहुंचाया आप लोगों ने तो पहुंचा दीजिए दोस्तों। एक शेयर के बटन पे क्लिक करके दो से तीन सेकंड लगेगी आपको, और ये मैक्सिमम बच्चों तक हमारी वीडियो पहुंच सकती है। तो प्लीज़ ये छोटी सी रिक्वेस्ट है, इसको ज़रूर करिएगा। वीडियो देख लीजिए उसके बाद कर देना। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी वाराणसी से कहाँ तक दुनिया के सबसे लंबे क्रूज गंगा विलास को लॉन्च करेंगे दोस्तों? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर, तो राइट आंसर is Dibrugarh, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। ऑल राइट, हाल ही में किसने चीन के सहयोग से पोखरा रीजनल इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन किया है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है नेपाल ने, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस राज्य में दिसंबर 2022 में सबसे अधिक बेरोजगारी दर्ज की गई है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हरियाणा हो जाएगा, यानी कि B right answer. Question number fourteen है, हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को फसाई द्वारा पाँच स्टार रेटिंग प्रमाण के साथ ईट राइट स्टेशन से सम्मानित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, हाल ही में जी ट्वेंटी की पहली बैठक इकतीस जनवरी को कहाँ आयोजित होगी?
ये बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, पुडुचेरी, ये आपका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन 16 आता है, हाल ही में गोवा में मोपा हवाई अड्डे का नामकरण किसके नाम पर करने की मंजूरी दी गई है? तो सोलहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर हो जाएगा मनोहर पर्रिकर जी के नाम पर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 17 आता है, भारत के 79वें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है प्रणेश एम, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, किस देश ने मधुमक्खियों की आ, संख्या कम करने के लिए दुनिया के पहले टीके को मंजूरी दी है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर इज अमेरिका, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 19 है, gem and jewellery domestic council ने किसे चेयरमैन चुना? दोस्तों 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है संयम मेहरा, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है भाई। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारत में पहली बार कहां पर formula E world championship race की मेजबानी करेगा? तो ये आपको बताएं दोस्तों, भारत में पहली बार, देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, कहां पर formula E world championship race की मेजबानी करेगा? तो 20वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हैदराबाद, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ये 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स हो गए हैं हमारे। अब आज का जो हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएगा। हाल ही में किसकी नवीनतम पुस्तक अंबेडकर आ लाइफ लॉन्च की गई है? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो आपको कल की वीडियो में मिल जाएगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे दोस्तों इंपॉर्टेंट है, बलात्कार के दोषी को किस धारा के तहत सजा होती है? सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में आंसर बताइएगा। 5 सेकंड का मैं आपको समय देता हूं, उसके बाद आंसर बताऊंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बलात्कार के दोषी को किस धारा के तहत सजा दी जाती है? धारा 376 के तहत, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में किसने उड़ीसा में हाई स्पीड 5G दूरसंचार सेवाओं का शुभारंभ किया? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अश्विनी वैष्णव ने। तो ए राइट आंसर हो जाएगा कल के होमवर्क का आंसर।
दोस्तों जो हमारी 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF है, इस PDF में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं। History, Geography, Polity, Economics के भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, Physics, Chemistry, Biology के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर, Computer इसमें पूरी कवर है। तो आप इस PDF को 175 में नहीं, केवल 150 रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आप इसके साथ में एक Static GK की PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आ, हमारी वेबसाइट है onlytopstudy.com, या तो यहाँ से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके भी परचेज कर सकते हैं और इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, वहाँ से डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ में। मिलते हैं कल की वीडियो में। Thank you so much, bye bye, अरे टेक केयर, ख्याल रखिए अपना।